नीम करोली बाबा के जीवन की तीन चमतकारी घटनाएं स्वागत है आपका आस्तिक स्प्रिच्वल सीक्रेट्स में नमस्कार हमारे वीडियो और लेख अपने मोबाईल पर सबसे पहले पाने के लिए हमारे एप आस्तिक को प्ले स्टोर में जाकर अभी डाउनलोड करें या फिर डिस्क्रिप्शन बोक्स में दी गए लिंक को क्लिक करें साथ ही चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं जिस बाबा के आश्रम में आये फेस्बुक और एपल कंपनी के मालिक उन्ही बाबा का नाम है नीम करोली बाबा जिनने लोग प्यार से महराज जी भी कहते हैं नीम करोली बाबा जी बहुत ही चमतकारी थे उन्हें हनुमान जी की सिध्धी प्राप्त थी उनके भक्त बताते हैं कि वो हनुमान जी से बाते किया करते थे और अपने भक्तों को हर रोज कुछ ना कुछ चमतकार दिखाते रहते थे उन्हें 17 साल की उम्र में घ्यान की अनुभुती हुई थी विदेश से आने वाले लोग भी नीम करोली बाबा की शिश्षी बन जाते थे और वे अपना नाम रामदास, लक्षमनदास, कृष्णदास इस तरह से बदल लेते थे ऐसे ही एक हावड के प्रोफेसर बाबा जी के भक्त थे जिन्होंने अपना नाम रामदास रख लिया और पूरी जिंदगी इसी नाम से जाने गए उन्होंने अपनी किताब में नीम करोली बाबा की चमतकारों के बारे में और बाबा जी की सांथ बिताए उन दिनों का सच्चा अनुभव लिखा है नीम करोली बाबा एक ऐसे सिध्ध संत थे जिन्होंने अपने भक्तों को बहुत से साक्षा चमतकार दिखाए एक बार तो उनके बिना ट्रेन भी आगे नहीं बड़ी ऐसे हनुमान जी के अनन्य भक्त और सिद्ध संत नीम करोली बाबा जी के चमतकारों की सच्ची कहानी सुनने मात्रे से ही आपका जीवन धन्य हो जाएगा एसे ही चोकाने वाले छे चमतकार आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पहला चमतकार एक बार नीम करोली बाबा जी के पास एक व्यापारी आया बाबा जी ने उससे आश्रम में लगने वाली इटों के लिए दान मांगा लेकिन वो आदमी बड़ा ही कंजूस था और उसने महाराज जी को यह कहकर मना कर दिया कि उसके पास कोई भी धन संपत्ती नहीं है ऐसा कहकर जब वो अपनी दुकान वापस गया तो उसने देखा कि उसकी दुकान भेंकर आग से जल रही है वो तुरंत महाराज जी के पास गया और बोले कि मेरी दुकान में आग लग गई है मुझे बचाईए तब बाबा जी ने कहा तुमने तो बोला था कि तुम्हारी कोई संपत्ती नहीं है व्यापारी बोला बाबा जी में जूट बोल रहा था तो बाबा जी ने कहा कि तुम अब भी जूट बोल रहे हो तुम्हारी दुकान नहीं जल रही और जब वो व्यापारी अपनी दुकान के पास गया तो सिर्फ एक मिर्ची के बोरे में आग लगी हुई थी दूसरा चमतकार एक बार एक आदमी नीम करोली बाबा के लिए संत्रे लेकर आया और महराज जी के बाजू में रखी टोकनी में डाल दिये महराज जी उन संत्रों को वहाँ बेठे सभी लोगों को बाटने लगे बाटते बाटते नीम करोली बाबा जी ने 48 संत्रे बाट डाले आश्चरे की बात तो ये थी कि वो आदमी सिर्फ 8 संत्रे लेकर आया था लेकिन महराज जी ने वहां मौझूद सभी 48 लोगों को 48 संत्रे बाट डाले है ना ये चमतकार अधभुत इस वीडियो को लाइक जरूर करें आपका एक लाइक हमें ऐसे और भी वीडियो बनाने के लिए प्रोचसाहित करता है तीसरा चमतकार एक बार महराज जी का एक भक्त आगरा से केची धाम आया और वहाँ से ट्रेन से कॉलकाता जाने वाला था जब वो नीम करोली महराज जी के पास बेठा था और बाचित कर रहा था तब ही उसने महराज जी को बताया कि आज रात की ट्रेन से वो कॉलकाता के लिए रवाना हो जाएगा तब ही नीम करोली बाबा ने उसे जाने से रोख दिया वो बहुत चिंता में पढ़ गया लेकिन बाबा जी की बात मानकर वो ट्रेन से कॉलकाता नहीं गया दूसरे दिन अकबार में उसने उसी ट्रेन के एक्सिडेंट के बारे में पढ़ा तो महराज जी के चर्णों में जागिरा तो देखा आपने किस प्रकार नीम करोली महराज जी ने साक्षाच चमतकार दिखा कर अपने भक्त को बचा लिया चोथा चमतकार रामदास लिखते हैं कि एक बार नीम करोली बाबा जी ने मुझे एक सो रुपे का नोट रखने के लिए दिया मैंने महराज जी से सो रुपे का नोट लेने से मना कर दिया लेकिन उन्होंने फिर से नोट देते हुए कहा कि तुम्हें ये रखना चाहिए मैंने फिर से मना कर दिया तो महराज जी ने कहा ठीक है तो फिर ये नोट में ही रख लेता हूँ उसके बाद जम मैं वहाँ से चला गया तो मुझे वो सो रुपे का नोट अपनी जेब में ही मिला पांचवा चमतकार जब नीम करोली बाबा ने अपने आपको अनन्त में विलीन करके अपने प्रांट याग दिये तो उनका दाहा संसकार किया गया तब महराज जी का एक अनन्य भक्त उनकी चिता के बाजू में बैठ कर श्री राम जैराम जैजैराम का भजन राद भर करता रहा सुबह उसने सभी को बताया कि उसे आग के उपर नीम करोली बाबा बैठे हुए दिख रहे थे और उनके एक तरफ स्री राम तो दुसरी तरफ महादेव थे और वो दोनों महराज जी के उपर घी डाल रहे थे और उनके उपर सभी देवी देवता फुलों की बारिश कर रहे थे और सभी बहुत खुश थे छटवा चमतकार दोस्तों नीम करोली बाबा का नाम लक्षमी नारायन था वो नीम करोली नाम के गाउं में एक गुफा में तब किया करते थे एक दिन गंगास नान करने जाने के लिए वो गुफा से बाहर निकले ही थे कि उन्हें एक ट्रेन दिखी महराज जी का मन ट्रेन से जाने का हुआ फिर क्या था ट्रेन एका एक रुख गई और महराज जी ट्रेन में चड़ गए लेकिन टिकेट ना होने के कारण टीटी ने उन्हें नीचे उतार दिया महराजी रेल पटरी के बाजू में ही एक बाग में जाकर बेट गए टीटी के सिगनल देते ही ड्राइवर ने ट्रेन चलाने की कोशिश की लेकिन ट्रेन आगे ही नहीं बढ़ रही थी ये एक अचमबित कर देने वाली बात हुई कि ट्रेन आगे ही नहीं बढ़ रही थी ड्राइवर और दूसरे करमचारियों ने ट्रेन को पूरी तरह से चेक कर लिया लेकिन किसी को भी ट्रेन के ना चलने का कारण समझ में नहीं आ रहा था तब ही एक आदमी ने ड्राइवर से कहा आपके टीटी ने बाबा जी को नीचे उतार दिया है इसी वजह से ट्रेन नहीं चल रही है तब ट्रेन ड्राइवर और अधिकारियों ने महाराज जी से माफी मांगी और आदर पूरवक उन्हें ट्रेन में बेठने को कहा और फिर क्या था महाराज जी के बेठते ही ट्रेन आसानी से चलने लगी जिस गाओं में ये सची घटना घटी उस गाओं का नाम ही नीम करोली है इसी तरह बाबा जी नीम करोली बाबा के नाम से प्रसिद हुए बलो नीम करोली बाबा की जए अगर आप इसी तरह की सिध्ध संतो के समतकार की सची कहानिया सुनना चाहते हैं तो कमेंड में जैशी राम ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें हमारे धार्मिक कंटेंट से हमेशा जुड़े रहने के लिए हमारे एप आस्तिक को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें वरना आपको हमारे इंट्रेस्टिंग वीडियोस नहीं मिलेंगे जैश्री राम